कि अगर इस महीने पेंशन लोगों के खाते में नहीं आई चाहे वो दिव्यांग हो ओल्ड एज हो या फिर विड़ो पेंशन हो अगर ये लोगों के खाते में इस महीने ट्रांसफर नहीं हुई तो इसको वो चेताब नहीं ना समय कि मेरा नाम पवन देव चिंग है मैं प्रयास एक नहीं दिशाएंग जीओ का चेर्मेन हूं मेरे साथ यहां हमारे प्रेज़ेंट अडामर सिंग और जनल स्यक्री रवी शर्मा वी साथ में हैं आज कि हमारी जो पत्रकार वारता है यह जो ओल्ड एज पैंशन दिव्यांग प पेंशन हो चाहे वह विडियो को पेंशन हो तो उन्होंने लगातार लोगों को चार निए मैं परिशान किया दशित डीकों कीम्ार है तरहीं पैंशन छल रही थी लेकिन अचानक से विभाग सेद्वारा इस पैंशन को बंद कर दिया अभी पिछलے चार प्रशासन से यह पूछा था कि बई पैंशन कब आई थी उन्हें हमें बोला था नेक्स मत आ जाएगी हमने आज फिर उनसे कंसर्ण किया कि इस महीने तो पैंशन आई नहीं है तो विवाग का कहना था कि देखिये हो सकता है एंडिंग में आ जाए या अगले महीने आए मतलब प्रशासन से यह पूछना चाहूंगा कि क्या आपने लोगों को परिशान करने का ठेका ले रखा है दिव्यांग हो चाहे ओल डेज हो या विड़ो हो सबी तो खाते पीते घरों के नहीं है ना इसमें ज्यादा तर रोग गरीब हैं बिलो पावर्टी लाइन के हैं जिनका एक मातर सहारा यह दिव्यांग पैंशन है यह ओल डेज पैंशन है यह विड़ो पैंशन है और वो भी आपने बंद कर रखी है आखिर कब आपको लोगों की मजबूरी का हैसास होगा और कब आप इन गरीब लोगों की मजबूरी को समझेंगे मैं आपके चैनल के माधियम स लगों से लगी महेदयो को आई यह चेताबनी देना चाहता हूं कि अगर इस महीने पैंशन लोगों के खाते में नहीं आई चाहे वो दिव्यांग हो ओल डेज हो या फिर विड़ो पैंशन हो अगर यह लोगों के खाते में इस महीने ट्रांसफर नहीं हुई तो इसको वो चेताबनी ना समझें, हम लोग सीधे गुवर्नर हाउस के बाहर प्रोटेस्ट के लिए बैर जाएंगे और हम लोग वहां से तब तक नहीं उठेंगे जब तक कि ये पैंशन, लोगों की पैंशन दुबारा से स्टार्ट नहीं हो जाती और उसमें हम अपने साथ बुजर्गो को भी लेकर चलेंगे, वीडियो को भी लेकर चलेंगे और उनमें अगर किसी को कुछ हो जाता है तो वो पूरी जिम्यवारी LG साहब की होगी और उन्हें इसके लिए जवाब देना पड़ेगा